आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। सागर में कल रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव मुख्यमंत्री करेंगे उद्घाटन। स्वच्छता ही सेवा अभियान के तहत प्रदेश में कार्यक्रमों का आयोजन जारी। जनजातीय कार्य विभाग की सभी संस्थाओं के निरीक्षण के लिए संभाग स्तर पर दल किए जाएँगे गठित और मौसम विभाग ने इंदौर, धार, जबलपुर समेत 18 जिलों में तेज बारिश का जारी किया येलो अलर्ट। अब समाचार विस्तार से। सागर में कल होने वाली रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव का मुख्यमंत्री डॉ मोहन यादव उद्घाटन करेंगे। इस अवसर पर मुख्यमंत्री विभिन्न नवीन व प्रस्तावित परियोजनाओं का वर्चुअल लोकार्पण एवं शिलान्यास करेंगे। इनमें सागर, भोपाल एवं नर्मदापुरम संभाग के क्षेत्रीय कार्यालय के लिए प्रस्तावित भूमि आवंटन, सागर में एमपीआईडीसी के रीजनल कार्यालय का भूमि पूजन, सागर, दमोह, पन्ना, टीकमगढ़, छतरपुर एवं निवाड़ी जिलों में जिला निवेश प्रोत्साहन केंद्र का लोकार्पण और कोयम्बटूर में एमपीआईडीसी के कार्यालय का लोकार्पण शामिल है। वे उद्योगपतियों से वन टू वन चर्चा भी करेंगे। कॉन्क्लेव में 4500 से अधिक उद्योगपतियों का पंजीयन हुआ है। इसके पहले आज प्रदेश के खाद्य मंत्री गोविंद राजपूत ने आयोजन स्थल पुलिस अकादमी परेड ग्राउंड में तैयारियों का जायजा लिया। साथ ही वह बुंदेलखंड हैकेथॉन 2024 के आयोजन में शामिल हुए। मंत्री श्री राजपूत ने कहा कि यह हैकेथॉन सिर्फ़ एक प्रतियोगिता नहीं, बल्कि हमारे युवाओं के सपनों को उड़ान देने का मंच है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पुणे में तीन परम रुद्र सुपर कंप्यूटिंग सिस्टम और मौसम तथा जलवायु के लिए एक उच्च प्रदर्शन कंप्यूटिंग सिस्टम का शुभारंभ किया। लगभग 130 करोड़ रुपए मूल्य के तीन परम रुद्र सुपर कंप्यूटर राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत स्वदेशी रूप से विकसित किए गए हैं। वैज्ञानिक अनुसंधान को सुविधाजनक बनाने के लिए इन सुपर कंप्यूटरों को पुणे, दिल्ली और कोलकाता में स्थापित किया गया है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में श्री मोदी ने युवाओं से उद्घाटन में शामिल होने का आग्रह किया। केंद्र में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के तीसरे कार्यकाल के पहले सौ दिन पूरे हो गए हैं। इन सौ दिनों के दौरान विभिन्न क्षेत्रों में उल्लेखनीय प्रगति देखने को मिली है। आदिवासी बाहुल्य बालाघाट ज़िले में इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी तेज़ी से विकसित हुआ है। बालाघाट में सड़क, बड़े पुल, ओवरब्रिज, रेल कनेक्टिविटी में काफ़ी प्रगति देखने को मिली है। ज़िले के लोगों को आवागमन, रोज़गार सहित अन्य सुविधाओं का काफ़ी लाभ मिल रहा है। व्यापारियों सहित अन्य शहरी और ग्रामीण अंचलों के लोग एक शहर से दूसरे शहर में यात्रा करने में कोई परेशानी नहीं हो रही है। वहीं बेरोजगारी दूर करने बड़े बड़े उद्योग धंधों का विस्तार किया जा रहा है।
श्रीमान NARENDRAMODI जी तीन बार प्रधानमंत्री बनने पर भारत को बहुत बड़ी सौगात उन्होंने दिया है। रेलवे से लेकर के जल आपूर्ति से लेकर के दूरसंचार और सभी सड़क से लेकर सारी चीज़ों में उनका बहुत अच्छा प्रयास रहा है और बालाघाट में रहा है सभी काम रेलवे से लेकर के जल दूरसंचार सड़क पुल पुलिया से लेकर सारे काम उनके कार्यकाल में अच्छे ढंग से हुए हैं।
स्वच्छता ही सेवा अभियान के तहत ग्वालियर में संवाद सह जिला स्तरीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। कटनी ज़िले के ग्रामीण क्षेत्रों में विविध प्रकार की स्वच्छता गतिविधियों का आयोजन किया जा रहा है। आज जनपद पंचायत कटनी के ग्राम पंचायतों में स्वच्छता जागरूकता की गतिविधियाँ आयोजित की गई। अशोकनगर में जनपद पंचायत ईसागढ़ की ग्राम पंचायत कदवाया स्थित माँ बीजासन धाम कदवाया में स्वच्छता ही सेवा अभियान के तहत श्रमदान एवं सफ़ाई मित्रों का सम्मान कार्यक्रम आयोजित किया गया। नीमच में आज सफ़ाई मित्रों के लिए स्वास्थ्य शिविर आयोजित किए गए। रामपुरा, कुकड़ेश्वर, मनासा, सिंगोली, रतनगढ़, जावद, जीरन, पलसोड़ा और ग्रामीण क्षेत्रों के अन्य प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर यह शिविर आयोजित किए गए। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी मध्य प्रदेश से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, एक्स प्लेटफॉर्म और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot in पर अथवा news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। जनजातीय कार्य विभाग की सभी संस्थाओं के सघन निरीक्षण के लिए संभाग स्तरीय दल गठित किए जाएँगे। यह दल जनजातीय विद्यार्थियों के स्कूलों, छात्रावासों, आश्रम शालाओं, कन्या शिक्षा परिसरों, एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय एवं अन्य संस्थाओं का नियमित रूप से निरीक्षण करेंगे। इन दलों द्वारा किए गए निरीक्षण प्रतिवेदन पर समुचित कार्रवाई कर विभागीय संभागीय उपायुक्त हर शुक्रवार को आयुक्त जनजातीय कार्य को पालन प्रतिवेदन देंगे। जनजातीय कार्य, लोक परिसंपत्ति तथा भोपाल गैस त्रासदी राहत एवं पुनर्वास मंत्री डॉक्टर कुंवर विजय शाह के निर्देश पर इस संबंध में दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। आयुक्त जनजातीय कार्य ने बताया कि संभागीय उपायुक्त अपने अपने संभाग में स्थित सभी विभागीय संस्थाओं के निरीक्षण के लिए संभाग स्तर पर एक निरीक्षण दल का गठन करेंगे। इस निरीक्षण दल में एक महिला मंडल संयोजक, संबंधित ज़िले के एक प्रतिनिधि के साथ ही एक सहायक कर्मचारी भी होगा। पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री प्रहलाद पटेल आज नईदिल्ली में डॉक्टर अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय केंद्र में पेसा अधिनियम पर आयोजित राष्ट्रीय सम्मेलन में शामिल हुए। मंत्री श्री पटेल ने कहा कि मध्यप्रदेश में पेसा अधिनियम का क्रियान्वयन 15 नवंबर 2022 से लागू किया गया।
इसे बीस जिलों के अट्ठासी विकास खंडों की पाँच हज़ार एक सौ तैंतीस पंचायतों के ग्यारह हज़ार पाँच सौ छियानवे ग्रामों में लागू किया गया। इस कानून का एक बड़ा क्षेत्र मध्य प्रदेश है। राज्य ने कानून के क्रियान्वयन के लिए उल्लेखनीय कार्य किए हैं। उन्होंने कहा कि तेरह जिला समन्वयक, इक्यासी विकास खंड स्तरीय समन्वयक और चार हज़ार आठ सौ चौबीस पेसा मोबिलाइजर नियुक्त किए गए हैं। पेसा मोबिलाइजर एक नया कॉन्सेप्ट है, जिसे राज्यों में लागू किया गया है। शांति एवं विवाद निवारण समिति द्वारा पाँच हज़ार तीन सौ पैंसठ से अधिक मामलों में बिना एफआईआर आपसी सहमति से विवादों का निपटान किया है। ऐसी ग्यारह हज़ार पाँच सौ उनचास समितियाँ बनी है। गौण खनिज समितियों को अब तक एक सौ इकतीस खनिज खदानों के लीज के आवेदन प्राप्त हुए हैं। पशुपालन एवं डेयरी क्षेत्र में भारत विश्व के अग्रणी देशों में शामिल है। पशु संगणना में जहाँ भारत का विश्व में प्रथम स्थान है, वहीं विश्व में सर्वाधिक दुग्ध उत्पादन भी भारत में ही होता है। मध्य प्रदेश राज्य किसान क्रेडिट कार्ड पशुपालन सहित अन्य योजनाओं में देश में अग्रणी है। अगले महीने से प्रदेश सहित पूरे भारत में इक्कीसवीं पशु संगणना प्रारंभ होने वाली है। पशु संगणना में इस बार डेटा कलेक्शन का पूरा कार्य ऑनलाइन किया जाएगा। यह जानकारी आज प्रदेश में इक्कीसवीं पशु संगणना 2024 की तैयारियों के संबंध में संचालनालय पशु चिकित्सा एवं डेयरी के सभागार भोपाल में आयोजित राज्य स्तरीय कार्यशाला में दी गई। सातवें राष्ट्रीय पोषण माह के दौरान अब तक नौ करोड़ बीस लाख से अधिक कार्यक्रम आयोजित किए जा चुके हैं। रक्त की कमी की रोकथाम के लिए वार्षिक पौष्टिक आहार और कल्याण अभियान के अंतर्गत लगभग एक करोड़ अट्ठासी लाख कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं। एक करोड़ अड़सठ लाख कार्यक्रमों में प्रौढ़ता वृद्धि पर और एक करोड़ पैंतालीस लाख कार्यक्रमों में पूरक आहार के सेवन पर ध्यान दिया गया है। अब बात मौसम की। प्रदेश में एक बार फिर से बारिश का दौर शुरू हो गया है। मौसम विभाग ने इंदौर, धार, जबलपुर समेत 18 जिलों में तेज बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। प्रदेश में पिछले 24 घंटों के दौरान इंदौर, जबलपुर, शहडोल संभाग के सभी जिलों में वर्षा दर्ज की गई। लखनादोन में नब्बे दशमलव शून्य पाँच मिलीमीटर बारिश हुई। मौसम विभाग ने बताया कि अगले दो दिन इंदौर, उज्जैन, जबलपुर, शहडोल और सागर संभाग में बारिश होगी। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रदेश में कल विश्व पर्यटन दिवस के अवसर पर कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। सीहोर ज़िले में सोयाबीन उपार्जन के लिए किसानों का ई उपार्जन पोर्टल पर पंजीयन प्रारंभ हो गया है। किसान सोयाबीन बिक्री के लिए आगामी 20 अक्टूबर 2024 तक अपना पंजीयन करा सकते हैं। धार ज़िले के सरदारपुर ब्लॉक के रिंगनोद में मंत्री डॉक्टर कुंवर विजय शाह ने छात्रावास का निरीक्षण किया। यहाँ के जनजातीय छात्रावास में करंट लगने से दो छात्रों की मृत्यु हो गई थी। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।